दोस्तों, भोपाल की सांसद माननीय Sadhvi Pragya Thakur जी का एक बयान काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें वो बताती हुई दिखाई दे रही हैं कि Rahul Gandhi जी जो हैं वो एक विदेशी महिला से जन्मे हुए व्यक्ति हैं और ऐसे लोग कभी भी देशभक्त नहीं हो सकते, इसीलिए Rahul Gandhi जी को देश से निकालकर फेंक देना चाहिए।
भारत के नहीं हो मान लिया हमने, क्योंकि जो आपकी माता जी हैं वो इटली की हैं, हमने नहीं कहा, ये चाणक्य ने कहा है कि विदेशी महिला से उत्पन्न पुत्र कभी देशभक्त नहीं हो सकता। ये Rahul Gandhi ने तय कर दिया, क्योंकि भारत की संसद में भारत की जनता ने आपको सांसद चुना, इतने वर्षों तक कांग्रेस की सरकार रही, आपने देश को खोखला कर दिया और आप विदेशों में बैठ करके कहते हो कि हमें संसद में बोलने का अवसर नहीं मिल रहा है। इससे शर्मनाक बात और कुछ नहीं होती। मैं ऐसे Rahul Gandhi को धिक्कारती हूँ और ऐसे इन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना चाहिए कि हमारे देश में कैसे राजनीति कर रहे हैं ये, और अब इनको राजनीति का अवसर नहीं देना चाहिए, इनको इस देश से निकाल करके फेंक दे।
ऐसे कुछ वाक्यों का प्रयोग जो है वो साध्वी प्रज्ञा जी ने किया है, जिसके बाद उनकी काफ़ी आलोचना हो रही है। अब इसके साथ साथ एडिशन में मैं यही कहना चाहूँगा कि साध्वी प्रज्ञा जी इस तरह से कर कर खुद अपनी बीजेपी का भी बड़ा नुकसान कर रही है, क्योंकि दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के लिए इलेक्शन तभी आसान रहेगा जब विपक्ष में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस पार्टी रहेगी कंपटीशन में। अगर वो लगातार इसी तरह से Rahul Gandhi को और कांग्रेस पार्टी को दबाते हुए ही जाएंगे, जो ऑलरेडी 55 एमपी पर है, काफ़ी नीचे है, तो होगा ये कि जनता जो है वो विपक्षी पार्टी को बदलने में इंटरेस्टेड लाएगी। यानी जो लोग बीजेपी के ख़िलाफ़ वोट करते हैं, जो एंटी बीजेपी वोटर्स हैं, वो हमेशा बीजेपी के ख़िलाफ़ ही वोट करेंगे। तो अब जाहिर सी बात है, अगर उन्हें कांग्रेस पार्टी अच्छी नहीं लगेगी, सही नहीं लगेगी, तो वो दूसरी विपक्षी पार्टी को ही वोट करेंगे, ना कि बीजेपी को। तो इसके बाद अब होगा ये कि जनता डेफिनेटली कांग्रेस पार्टी के बाद जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है aam aadmi party, उसकी तरफ रुख करेगी। तो मान लीजिए अगर aam aadmi party देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी बन गई और बीजेपी को aam aadmi party से कंपटीशन करना पड़ गया, तो डेफिनेटली काफ़ी दिक्कतों में पड़ सकती है उस वक्त बीजेपी, क्योंकि aam aadmi party के पास अच्छा एजुकेशन है, जो स्कूल्स उन्होंने बनाए दिल्ली मॉडल, लगातार वो मोहल्ला क्लिनिक्स बनाते जा रहे हैं दिल्ली में भी और रिसेंटली पंजाब में भी उन्होंने बनाए। उनके पास फ्री इलेक्ट्रिसिटी है, फ्री वाटर टैक्स है, free bus ticket for women है और बुज़ुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा फ्री है और ऐसे कई सारे स्कीम्स बनाकर वो जनता को अट्रैक्ट कर रहे हैं, जनता की सेवा कर रहे हैं। तो उनसे कंपटीशन करने के लिए बीजेपी को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बीजेपी के पास सिर्फ एक ही एक राष्ट्रवाद का मुद्दा बड़ा मुद्दा है। हालांकि डेवलपमेंट के बारे में भी वो काफ़ी कुछ कहते हैं और नितिन गडकरी जी के बारे में भी काफ़ी कहा जाता है कि वो काफ़ी अच्छे से रोड वाइडनिंग्स कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन इसके बाद भी मेन जो स्ट्रेंथ है भारतीय जनता पार्टी की वो राष्ट्रवाद का मुद्दा ही है। लेकिन दूसरी तरफ aam aadmi party के पास काफ़ी सारे मुद्दे हैं, तो यहाँ पर aam aadmi party को फेस करना बहुत मुश्किल होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए। तो इसीलिए बीजेपी के लिए तो ये बेटर रहेगा इलेक्शन के नज़रिए से कि अपोजिशन में उनके कांग्रेस पार्टी ही रहे, ना कि aam aadmi party. तो इस तरह से अगर वो कांग्रेस पार्टी को दबाते जाएंगे तो aam aadmi party अगर उभर के आ गई तो उस वक्त तो ख़ुद बीजेपी ही दिक्कतों में पड़ जाएगी। तो इसीलिए मुझे लगता है ऐसे बयानों से कांग्रेस को और भी ज़्यादा दबाने से मुझे लगता है बीजेपी का नुकसान ही हो रहा है, जो कि साध्वी प्रज्ञा जी सीधे सीधे बीजेपी का नुकसान करती हुई दिखाई दे रही है। तो अब ये तो रही बात भारतीय जनता पार्टी के नफ़े और नुकसान की, बाकी जनता का नफ़ा और नुकसान किसमें है ये तो आप ही मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं कि क्या भारतीय जनता पार्टी के कंपटीशन में aam aadmi party को आना चाहिए या फिर कांग्रेस को ही रहना चाहिए या फिर aam aadmi party की ही सरकार बननी चाहिए पूरे केंद्र में। आपका जो भी ओपिनियन हो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.
Bharat के नहीं हो मान लिया हमने, क्योंकि जो आपकी माताजी हैं वो इटली की हैं, हमने नहीं कहा, ये चाणक्य ने कहा है कि विदेशी महिला से उत्पन्न पुत्र कभी देशभक्त नहीं हो सकता। ये Rahul Gandhi ने तय कर दिया, क्योंकि भारत की संसद में भारत की जनता ने आपको सांसद चुना, इतने वर्षों तक कांग्रेस की सरकार रही, आपने देश को खोखला कर दिया और आप विदेशों में बैठ करके कहते हो कि हमें संसद में बोलने का अवसर नहीं मिल रहा है। इससे शर्मनाक बात और कुछ नहीं होती। मैं ऐसे Rahul Gandhi को धिक्कारती हूँ और ऐसे इन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना चाहिए कि हमारे देश में कैसे राजनीति कर रहे हैं ये, और अब इनको राजनीति का अवसर नहीं देना चाहिए, इनको इस देश से निकाल करके फेंक दे।